क्रोटोन को घना कैसे बना सकते हैं, क्रोटोन को हरा भरा कैसे रख सकते हैं, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि यदि आपके क्रोटोन का पौधा ज़्यादा सर्दी में या ज़्यादा गर्मी में ख़राब हो जाता है तो किस तरीके से आप अपने क्रोटोन को हरा भरा रख सकते हैं, इसके ग्रोथ को मेंटेन कर सकते हैं और पत्तियों को मुरझाकर गिरने से बचा सकते हैं। क्रोटोन एक ऐसा पौधा होता है जो नमी को पसंद करता है, यानी कि मॉइस्चर इस पौधे को पसंद है। इसलिए किसी ऐसे जगह पे जहाँ की जैसे वॉशरूम के पास या जहाँ बहुत सारे पौधे रखे हुए हैं, वहाँ पर यदि आप अपने क्रोटोन का पौधा रखते हैं तो बहुत ही बढ़िया सरवाइव करता है। क्रोटोन को मॉइस्चर पसंद है, लेकिन साथ ही साथ यदि ओवर वाटर हो जाता है क्रोटोन के पौधे में तो इसकी पत्तियाँ गिरने लगती हैं। देखिए, ये मेरे क्रोटोन का पौधा है और सर्दियों में धूप जहाँ जिस लीव्स पर नहीं पड़ी हैं वो लीव की हालत देखिए कैसी हो गई है, कलर निकल के नहीं आया है। कहना मैं ये चाहती हूँ कि यदि क्रोटोन को आप शेड में रख देते हैं तो क्रोटोन कभी भी अच्छा परफॉर्म नहीं करेगा, ग्रो बढ़िया नहीं करेगा या फिर लीव्स जो हैं वो कलरफुल नज़र नहीं आएंगी। लीव्स कुछ इस तरीके से आपको नज़र आने लगेंगी। आप चाहते हैं कि लीव्स बहुत ही सुंदर निकल करके आए, जिस वजह से क्रोटोन को जाना जाता है, तो क्रोटोन को धूप में रखना होगा। लेकिन सर्दियां बहुत हैं यदि, तो क्रोटोन को आप ओपन में रखिए और पूरे दिन के सनलाइट में रखिए यदि सनलाइट आ रही है। और यदि गर्मी बहुत है, जैसे मई जून वाली गर्मी है, तो सिर्फ मॉर्निंग के धूप में रखिए और दोपहर के धूप से बचा कर रखिए। क्रोटोन के साथ साथ यदि आपके पास इस तरीके से एग्लोनिमा की कोई भी वैरायटी है, डिफेनबेकिया है या फिर सिंगोनियम है, सबकी केयर ऐसी ही होती है। देखिए जो मेरा एग्लोनिमा है विंटर्स में बहुत ही बढ़िया ग्रो दिखाता रहा, एक भी लीव्स नहीं गिराया। तो जो तरीका मैं आपको बता रही हूँ, इस तरीके से यदि आप चलेंगे तो मुझे नहीं लगता है कि पौधा कभी भी मरने वाला है। अब क्या होता है कि जिन पौधों को गर्मियों में हम धूप से बचा कर रखते हैं, सर्दियों में नवंबर से लेकर स्प्रिंग तक उन पौधों को पूरे दिन के सनलाइट में छोड़ देना होता है। अब बात यह है कि पानी पौधे को कम देना है या ज़्यादा देना है। देखिए, ये जितने भी पौधे मैं आपको दिखा रही हूँ, ये अक्सर इस वजह से भी ख़राब हो जाते हैं कि इनको कम से कम पानी लोग देते हैं, जबकि इन पौधों को नमी अपने मॉइस्चर में पसंद है। तो आप यदि लीव्स को वॉश करते हैं और वही पानी की बूंदें कुछ मिट्टी में जाती हैं तो आपका पौधा बहुत ही अच्छे से मेंटेन रहता है। और यदि सर्दियां या गर्मी बहुत है, गर्मी बहुत है तब तो डेली आप लीव्स को वॉश कीजिए, और यदि सर्दी बहुत है तो फिर आप 3 से 4 दिनों पर लीव्स को वॉश करेंगे। लेकिन बिना पानी के यदि आप रखते हैं या डेली पानी कर दे देते हैं सर्दियों में, तो पौधा निश्चित तौर पे ख़राब हो जाएगा। तो अभी फैब में केयर कैसे करनी है, क्योंकि पौधा अभी डोरमेंसी से बाहर आया है और कई लोगों की क्वेरी है कि उनके क्रोटोन का पौधा सूख रहा है या सिंगोनियम या लिपस्टिक एग्लोनिमाज या एग्लोनिमा की कोई भी वैरायटी है। तो आप क्या करेंगे, पहले पौधे की अच्छे से गुड़ाई करें, रूट बाउंड नहीं होना चाहिए।
और गुड़ाई करने के बाद आप ये खाद, मैं तीन चार खाद बता देती हूँ, आप अपने सुविधा अनुसार कोई भी खाद दे सकते हैं। वैसे डीएपी ये परमानेंट वाले पौधों के लिए बहुत ही बढ़िया रहता है, क्योंकि रूट्स के एक्सपेंशन में ये मदद कर देता है और स्टेम को भी मोटा करता है। तो यदि एक चम्मच भर के अभी आप डीएपी दे देते हैं, जैसा मैंने दिया, और ऊपर से दो चम्मच वर्मी कंपोस्ट, ये स्प्रिंग में एक बार आप अच्छे से इसे फीड कर दीजिए तो दो महीने तक ज़्यादा कुछ खाद देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब मान लीजिए कि पौधे की हालत बिल्कुल भी ख़राब है, बिल्कुल पौधा ग्रो नहीं कर रहा है, तो आप कैल्शियम एक चम्मच, कैल्शियम के दाने, कैल्शियम नाइट्रेट के नाम से नर्सरी पर मिलेगा, कई बार मैं अपने वीडियो में आपको दिखा चुकी हूँ, वो एक चम्मच आप दे दीजिए कैल्शियम नाइट्रेट। या फिर आपके पास कोई और भी फर्टिलाइज़र है, सीवीड के ग्रेनुअल्स हैं या सीक्विड सीवीड के लिक्विड फर्टिलाइज़र हैं, तो उसे भी आप दे सकते हैं। अब मैं जो ये दूसरी चीज़ दे रही हूँ ये वर्मी कंपोस्ट है। यदि वर्मी कंपोस्ट नहीं है तो काउडंग मैन्योर दीजिए, और ये भी नहीं है तो जो उपले कंडे जो भी आप कहते हो, जो गाय के गोबर से बनाया जाता है, उसे आप पानी में भिगो दीजिए और उसके पानी को यूज़ कीजिए। ये तो हो गई कि किस तरीके से रूट्स की फीडिंग करनी है, यानी कि गमले में मिट्टी कैसे डालनी है। अब मान लीजिए न्यू लीव्स बिल्कुल भी नहीं आ रहे, पत्तियाँ बिल्कुल मुरझा रही हैं, तो एक चम्मच एप्सम सॉल्ट लेकर पानी में डालिए और उससे अच्छे से लीव्स को स्प्रे कर दीजिए। स्प्रिंग में पूरे दिन के सनलाइट में इसे बाहर रखिए, लेकिन 14 मार्च के बाद धूप तेज होने लगेगी। देखिए यहाँ से न्यू शूट्स आ रही है, मैं वो आपको दिखा रही हूँ कि जब आप प्रॉपर खाद पानी देते हैं तो पौधा बहुत जल्दी बढ़त ले लेता है। मैं कह रही थी कि 14 मार्च के बाद आप इसे सुबह के सिर्फ धूप में रखिए, क्योंकि धूप फिर बहुत तेज होने लगती है। ये जो ट्रीटमेंट है ये आप अपने एरिका पाम और भी जितने भी लीफी प्लांट्स हैं उन पर कीजिए। जो कंपोस्ट है उसमें नाइट्रोजन की मात्रा अधिक होती है और ये पौधे चूँकि ये फ्लावरिंग नहीं करते हैं, इनको नाइट्रोजन की ज़्यादा मात्रा चाहिए। तो जो कंपोस्ट है, किसी भी तरीके का जो कंपोस्ट आप यूज़ कर रहे हैं, उसे आप पंद्रह दिनों पर दो दो चम्मच इस्तेमाल करेंगे। मान लीजिए पौधा बहुत पुराना है, पहले से दो तीन चार सालों से आपके पास है, या लीव्स ज़्यादा हैं, तो जाहिर है कि उनकी खपत भी ज़्यादा होगी, यानी कि पौधा बहुत छोटा है तो एक चम्मच आप खाद देंगे, पौधा बहुत बड़ा है तो कम से कम भर के दो चम्मच दीजिए और पंद्रह दिनों पर आप इस खाद का इस्तेमाल कीजिए। यदि इनमें से कोई भी एक खाद आपके पास नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अब सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है, खाद देने के बाद पौधे को सनलाइट में रखिए। मान लीजिए एप्सम सॉल्ट से आपने पत्तों को वॉश कर दिया, कई बार मैंने अपने एक्सपीरियंस में देखा है पत्तियां बिल्कुल लटक जाती हैं यदि उसके बाद मैं शेड में रख देती हूँ। तो खाद दीजिए सुबह सुबह और पौधे को धूप में रख दीजिए। अभी पानी आपको डेली देने की ज़रूरत है, बस इस बात का ध्यान रखिए कि क्रोटोन को अपने आसपास मॉइस्चर पसंद है, नमी चाहिए उसको ग्रो करने के लिए। अब बात यह है कि क्रोटोन को घना कैसे बनाएंगे।
ऊपर से आप एक इंच चाहें तो कट कर सकते हैं। जैसे ही आप कट करेंगे ऊपर से एक इंच स्प्रिंग में और रेनी सीजन में, दो समय में आप अपने पौधे को शेप दे सकते हैं। जैसे ही आप कट करेंगे वहाँ से न्यू स्टेम निकलेगी, लेकिन क्रोटोन की ग्रोथ थोड़ी सी धीमी होती है, तो अब कम से कम आपको 45 डेज तक वेट करना होगा न्यू शूट्स को देखने के लिए। देखिए, एक चीज़ और है कि क्रोटोन का जो पौधा होता है इसकी पत्तियाँ तभी खुलकर आती हैं, निकल कर आती हैं जब आप इसे धूप में रखते हैं। यदि आप इसे शेड में रखते हैं तो पत्तियाँ बिल्कुल भी कलरफुल नज़र नहीं आएंगी। इस बात का आप विशेष ध्यान रखिए कि ये शेड ग्रोइंग प्लांट नहीं है। लेकिन इसके आसपास मॉइस्चर कैसे मेंटेन होगा, आप चाहें तो जैसे ही अभी गर्मियाँ बढ़ती जाएंगी यानी तापमान में गर्माहट ज़्यादा रहेगी, तो आप जहाँ भी इसे रखेंगे उसके आसपास और भी पौधे, लंबे लंबे पौधे जैसे एरिका पाम रख दिया या डिफिनबेकिया की कोई बड़ी सी वेराइटी है तो रख दिया। इस तरीके से आसपास रखने से पौधे मॉइस्चर को ज़्यादा होल्ड करते हैं। तो वेल ड्रेन सॉइल में लगाइए, जाहिर है वेल ड्रेन सॉइल होगा तो मॉइस्चर मेंटेन रहेगा और पौधा बहुत ज़्यादा सूखेगा नहीं। अब क्या होता है कि मिट्टी मान लीजिए बहुत सख्त हो गई है, मिट्टी फट रही है सख्त होकर के, तो ऐसे में भी पौधे की सारी पत्तियां गिर जाती हैं। यानी ओवर वाटर और अंडर वाटर और सॉइल, ये सारी जो है इक्वली इम्पॉर्टेंट हैं आपके क्रोटोन के ग्रोथ के लिए। क्रोटोन को कटिंग से भी ग्रो किया जा सकता है, डिफेनबेकिया और एग्लोनिमा को रूट डिवीजन से ग्रो किया जा सकता है। तो फैब में आप चाहें तो इन पौधों को ग्रो कर सकते हैं। क्रोटोन की कम से कम थोड़ी सी पुरानी स्टेम लीजिए और उसे वेल ड्रेन सॉइल में दबा दीजिए और उसके बाद पौधे को तीन चार दिनों तक शेड में रखिए, बाद में हल्की धूप में रख सकते हैं। आप देखेंगे कि बहुत जल्दी वो पौधा नई बढ़त ले लेगा। अब यदि आपके पौधे पर किसी भी प्रकार के कीड़े का अटैक है या फंगस दिख रहा है तो आप एक चम्मच डिश वॉश लेकर के पानी में डालिए और पत्तों को अच्छे से वॉश कर दीजिए, धो दीजिए। यदि ऐसा नहीं करना चाहते हैं तो फंजीसाइड से स्प्रे कीजिए। इन दोनों से रिजल्ट बेहतर मिलेगा। नीम ऑयल का स्प्रे क्रोटोन पर मैंने बहुत अच्छा रिजल्ट नहीं देखा है नीम ऑयल का, तो फंजीसाइड या डिश वॉश सोप का इस्तेमाल कीजिए। धन्यवाद।